All right hey guys what's up everybody आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है Saarvendra और मैं आज आपको बताऊंगा कि आप picsart के अंदर बहुत अच्छी मैनिपुलेशंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं और बहुत ही ईजी कैसे क्रिएट कर सकते हैं, ये सब मैं बताऊंगा। और आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Instagram पे, आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल पे जल्दी से 25 के होने वाले हैं, तो यार आप सब सपोर्ट करें मेरे को यार जल्दी से जल्दी। और आज जो tutorial है वो इस इमेज का tutorial है। एंड थैंक यू गाइज, आपने 7000 लाइक्स इस पर कंप्लीट कर दिए हैं। So big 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 thanks यार आप सबका, आपने इतना प्यार दिया मुझे। और जो आज डिस्कस होगा उसकी PNGs अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में नीचे Link है, आप जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मैं इस पर आपको बहुत ही ऑसम फोटो मैनिपुलेशंस के tutorial देता हूँ, तो आप उसे ज़रूर सब्सक्राइब करना ना भूलें, जो आपके काम भी आएगा यार। किसी को और चाहिए भी हो तो टेलीग्राम ग्रुप है, आप वहाँ से शेयर भी कर सकते हो उसे ईजिली। सो यहाँ से स्टार्ट करते हैं एडिटिंग और यहाँ से मैं फ़ोटोज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये थोड़ी यार मीम्स की फ़ोटो है, कल पबजी बैन हुई थी। अगर यार कोई पबजी बंदा है तो यार ज़रूर कमेंट करो, जानना चाहूँगा आपकी भी राय कैसी है। सो यहाँ सबसे पहले मैं बीजी लोड कर दिया। बीजी जस्ट ऐसा ही है, ब्लर कर रखा है मैंने बैकग्राउंड को और कुछ नहीं कर रखा, जस्ट लाइक सिंपल है। अगर आपको सिंपल भी चाहिए होगा तो दोनों ऐड कर दूंगा मैं, सिंपल और ये वाला भी। सो यहाँ से सबसे पहले आपको ऐड करनी है, आ, यार बैकग्राउंड लोड करो यार, ये गलती से बार बार हो जाता है ये हर बार। इसका किसी को फिक्स पता होता है यार कमेंट में ज़रूर डालना है यार, ये बार बार आता है मेरे फ़ोन में इशू, पता नहीं क्या है, ये बैक हो जाता है गलती से। सो हो गया फिर से स्टार्ट यार, उसमें ग्लिच हो जाता है पता नहीं एकदम से ही। सो कोई प्रॉब्लम नहीं यार, फिर से कर देते हैं, कोई पंगा नहीं है इतना इशू। और यहाँ सबसे पहले मैं अपने आप को ऐड कर लेता हूँ। और ऐड करने का सिंपल सिंपल टेक्निक है, अगर आपको अपने आप को काटना आता है तो बहुत ही ईजी से आप काट सकते हो उसके अंदर डाल के। और जो प्लेसमेंट रखी है वो मैंने सेंटर के अराउंड रखी है, लाइक जैसे ये सेंटर वाला साइन आ जाता है, जैसे आप ट्रैक करेंगे तो सेंटर आ जाएगा एकदम से ही। और फिर यहाँ से थोड़ा सा अपने आप को वो कर सकते हैं, एडजस्ट में जाके ब्राइटनेस अप एंड डाउन कर सकते हैं आप ईजिली। लाइक ब्राइटनेस थोड़ी डाउन ही रखें क्योंकि यहाँ पे लुक अच्छा चाहिए मुझे। और थोड़ी बहुत इसमें अलग चीज़ें भी मैं बताऊंगा, जो हाईलाइट्स हैं वो थोड़ी सी आपको ना लाइक अप टाइप भी करनी है और डाउन टाइप भी करनी है। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे आपके रिम क्रिएट होनी चालू हो जाए वहाँ पे आपने छोड़ देना है। तो रिम मेरी यहाँ पे क्रिएट हो जा रही है तो मैं यहीं पे छोड़ दे रहा हूँ। और शेडोज़ के साथ थोड़ा प्ले करना है, लाइक ज़्यादा भी नहीं, अल्ट्रा लो भी नहीं, बिल्कुल इतना भी नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद मुझे अपने कलर को ब्लू से मैच करना है, तो टेम्परेचर भी मैं डाउन करूँगा यहाँ पे। सो टेम्परेचर डाउन करना यहाँ बहुत एक मेन रोल हो गया है मेरे लिए। सो तो यहाँ टिक कर देता हूँ और टिक, और ये बैकग्राउंड के साथ और फोरग्राउंड के साथ मैच करने में मेरे को यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है जल्दी से।
फिर उसके बाद मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ अपनी ये वाली PNG जो सिंपल है और ये फ़ोन के ऊपर लगती है लाइक ओवरले टाइप से। तो इसको यहीं पे लाना है और ईज़िली कहीं भी आप फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो आप इसे ला के कर सकते हैं ईज़िली से जैसे मर्ज़ी आपने करना और स्क्रीन पे ला के छोड़ देना और वो जस्ट सिंपल दिखेगा। उसके बाद आपने इरेज़र लेनी है, ठीक है? इरेज़र लेके हल्का हल्का कॉर्नर्स पे रिमूव टाइप सा कर देना, जो भी आपको लगे, जैसा भी आपको लगे सही वैसा आप कर सकते हो। और कोई मैंडेटरी नहीं है, हार्डनेस पूरी ज़ीरो रखना, साइज़ बड़ा कर सकते हो। और फिर यहाँ से लाइक साईफाई लुक देना है कि लाइक ये स्क्वायर कटिंग नहीं होनी चाहिए, लाइक फ्लोटिंग विंडो हवा में खुली है तो आप देख सकते हैं फ्लोटिंग लग रहा है वो वहाँ पे। सो यहाँ से टिक कर देना। फिर उसके बाद यहाँ आपने आना है ऐड फोटो में, फिर जाना है यहाँ से आपने ये मशीन ऐड करनी है। मशीन बहुत ज़रूरी है यार, ये मशीन सेल्फ क्रिएटेड है और इसके लिए यार एक लाइक ज़रूर कर देना। मेरी फ़ोटो वो इस tutorial पे बहुत टाइम लगा था इस मशीन को क्रिएट करने में। और बस थोड़ा अच्छे से प्लेस कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, तो यहाँ टिक कर देता हूँ, ठीक है। अब प्लेस करने के बाद यहाँ बातचीत आ जाती है कि शेडो कैसे क्रिएट करें। तो शेडो क्रिएट करने के लिए यहाँ आपको ब्रश में आना होगा, ड्रॉ करना पड़ेगा। और ड्रॉ से ड्रा मत करो यार कि ड्रॉ करना है यार, ड्रॉ करना है बहुत मुश्किल होगा, अब पंगा हो जाएगा, नहीं लगेगा, ड्रॉ नहीं हो पाएगा मेरे से। सो यार कुछ ऐसा नहीं होता, आपको जस्ट ओपेसिटी थोड़ी लो रखनी पड़ती है और आराम से धीरे धीरे ड्रॉ करते रहो यार। मेरे को भी महीना दो महीना लगा था, तो यहाँ से आराम आराम से ऐसे ऐसे आप ड्रॉ करोगे आपको ईजिली परफेक्शन आ जाएगा। सो कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है, इशू नहीं है। और टिक कर देना सिंपल। उसके बाद से आपने यहाँ डालना है ग्लो। ग्लो मैंने बहुत वेरियस कर रखा है, ठीक है। यहाँ पे मैंने बहुत सारे पॉइंट पे ग्लो डाल रखा है, तो आपको जहाँ भी जैसा भी लगे आपको मशीन पे ग्लो डालना हो तो वहाँ आप डाल सकते हो। सो यहाँ यहाँ सही है, बिल्कुल परफेक्ट परफेक्ट ग्लो है। और फिर यहाँ पे आपने आना है ब्लेंड में और स्क्रीन पे कर देना है उसे, या आपका ओवरले पे जहाँ भी आपको लगे। ओवरले थोड़ा बेटर रहता है तो ओवरले यूज़ कर लेते हैं हम। तो यहाँ से टिक डन कर देता हूँ मैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं अच्छा खासा ग्लो क्रिएट हो गया है मेरी फ़ोटोज़ पे। अब इसमें मेरे को आगे जो करना है वो है रिम लाइट। तो रिम लाइट भी ड्रॉ कर देता हूँ और सारी नहीं ड्रॉ कर पाऊँगा यार, सॉरी। लाइक मैं थोड़ा सा आपको बताऊँगा कि रिम लाइट यहाँ पे कैसे ड्रॉ होगी अच्छी खासी, और बिल्कुल सटीक तरीका बताऊँगा, उसी से यार पूरा सेम टू सेम करना होगा आपने। लाइक ब्लू कलर लिया आपने, ठीक है, फिर उसके बाद नेक तक जूम कर लेना, लाइक फिर ब्रश ना अराउंड आप रखो पाँच या छः तक, फिर ना यहाँ से धीरे धीरे पेंट चालू कर दो।
ठीक है, पेंट करते जाओ। अभी अभी पीछे मुड़ के बिल्कुल मत देखना कि कैसा पेंट हुआ है, नहीं हुआ है, ख़राब हुआ है, अच्छा हुआ है, वो बाद में फिनिशिंग आएगी इसकी आराम से। तो यहाँ तक आप जा सकते हो, हेड तक करके दिखा देता हूँ, बाकी सारा सेम है, सेम फोटो में आप देख सकते हैं, रेफ़र कर सकते हैं इस चीज़ पे, इस चीज़ पे, इस चीज़ पे। तो बाकी सारा सेम है, उसी में अंदर आप पेंट करेंगे ईज़िली जाके आपका हो जाएगा। ठीक है, इतना मैं करके बता रहा हूँ अभी। ठीक है, फिर यहाँ पे आपने इरेज पे आना है। इरेज बहुत ईजी है, इरेज आपको थोड़ी हार्ड रखनी है अराउंड, मतलब हार्डनेस इसकी ज़्यादा होनी चाहिए, इतनी भी नहीं कि अल्ट्रा बेकार भी लगे, हार्डनेस होनी चाहिए थोड़ी सी। ठीक है, अब जो आपको एरिया ख़राब लगता है कि यार मैंने यहाँ पे रिम लाइट गलत बनाई है, तो यहाँ से हल्का हल्का रिमूव अपर की डायरेक्शन में करना, बिल्कुल ऐसे नहीं कि बीच में से आप ले जाओ, ऊपर से धीरे धीरे आप देख सकते हो कैसे एक आ, मैं वो कर रहा हूँ, लाइक स्लाइसिंग बोलते हैं इसे थोड़ा अपने टर्म में अगर मैं बोलूँ तो स्लाइसिंग टाइप मैं कर रहा हूँ, हल्का हल्का धीरे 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 धीरे, और उसे एक शेप दे रहा हूँ रिम की। तो वहाँ टोपी पे आप देख सकते हो कितना अच्छे से रिम क्रिएट कर दिया। अब यहाँ ये शार्प एज है, तो इसे भी अच्छे से मैं धीरे धीरे स्वाइप करके रिम की लाइट दूंगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं रिम जैसा पूरा पूरा क्रिएशन मैं दे रहा हूँ धीरे धीरे। और यहाँ पे इसके बाद ये, और फिर यहाँ पे अच्छी खासी एक रिम की क्रिएशन। तो आप देख सकते हैं इतनी दूर तक मैंने कितने प्यार से रिम अच्छे से क्रिएट कर रखी है। और यहाँ पे भी सेम रूल फॉलो होना है, यहाँ पे भी आपने धीरे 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 सिंपल ऐसे ही करनी है। तो ऑल ओवर बहुत प्रैक्टिस लगाने पे आप पूरे ऑल ओवर बॉडी पे कर सकते हैं। और एक जो थोड़ा थोड़ी आपको प्रॉब्लम आएगी वो आएगी यहाँ लाइट्स डालने के लिए। तो लाइट्स डालने के लिए मैं आपको बहुत सिंपल टेक्निक बताता हूँ। एक एम्प्टी लेयर और करना और फिर यहाँ ओवरले में आ जाना। ठीक है, जैसे ही आप ओवरले पे क्लिक करोगे, फिर यहाँ पे जब आप भी पेंट करोगे तो वो देखना ब्लू कलर पेंट होना चालू हो जाएगा। लाइक ये तो वो था यार ब्रश, तो हाँ ये देखिए आप, अब यहाँ ब्लू कलर अच्छे से पेंट होना चालू हो गया है। और फिर यहाँ पे आराम से यहाँ तक आके आप पेंट कर सकते हो। और फिर जब आप इसे ऑन ऑफ करके देखोगे दोनों को तो आपको फ़र्क दिखेगा बहुत तगड़ा। तो ये आप जैकेट पे देख सकते हैं, नोटिस कर सकते हो। और फिर ये रिम। तो होप आपको इतना तो समझ में आया होगा। फिर उसके बाद एक और एम्प्टी लेयर बनाना, ठीक है, और अपने ब्रश को कर देना इस टाइम बहुत बड़ा, सौ तक लेके जाना। और फिर अब यहाँ से आपने चुनना है स्क्रीन, और फिर यहाँ धीरे धीरे ऐसे ग्लो टाइप सा क्रिएट करना, ठीक है। जब आप ग्लो टाइप सा क्रिएट कर दोगे तो वहाँ देखिए कितना प्यारा ग्लो क्रिएट हो गया। अब वो रिम लाइट वर्क करेगी। बहुत लोगों की फ़ोटो में बस रिम लाइट होती है, लेकिन ये वाला पार्ट नहीं होता है। सो इतना पार्ट मैं आपको करके दिखाया है। उसके बाद यहाँ पे भी आप कर सकते हो, ठीक है। इरेज करना है अच्छे से, इरेज़र को इस टाइम अब हार्डनेस हटा देना आप, और ओपेसिटी भी कम रखना और स्केल ज़्यादा रखना जब आपको बड़ी चीज़ इरेज करनी होती है। सो यहाँ से आप देख सकते हैं कितना प्यारा फेदर्ड मैं करूँगा। सो फेदर फेदरिंग करके आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं वहाँ ग्लो क्या प्यारा क्रिएट हुआ है। अब इसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ, इसे सेव कर लेता हूँ। इतना आपको समझ में आया होगा होप, और बाकी सारा सेम जैकेट पे सेम तरीका है। अब मैं बढ़ता हूँ कलर ग्रेडिंग पोर्शन की तरफ, फिर सेव कर लेना इस फोटो को आप, ठीक है। फिर डायरेक्ट आप जंप करना लाइट रूम के अंदर, ठीक है। लाइट रूम में जाना और फिर यहाँ फ़ोटो को कर देना ऐड। अब ऐड होने में शायद टाइम लगता है, मेरे में तो यार कुछ ज़्यादा ही गलत टाइम लगता है आजकल। तो यहाँ ये ऐड हो चुकी है फ़ोटो एक, ठीक है। अब इसे रोटेट कर लेता हूँ मैं ज़रा। अब जो कलर ग्रेडिंग है वो थोड़ी हाई फाई तरीके की है, मतलब लाइक थोड़ी अंडरस्टैंडिंग टाइप है। मतलब अगर मैं आपको कहूँ लाइक लॉजिकल टर्म में, मतलब थोड़ी सम, समझना इसे सही से। लाइक जो ये आपकी स्किन टोन है ये इस टाइम येलोइश पे है, ठीक है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो हाँ येलोइश पे है। तो येलोइश से मुझे इसे ऑरेंज पे लाना है, तो आप देख सकते हैं यहाँ से येलोइश से ऑरेंज आ जाएगी। और फिर लाइटनेस इंक्रीज़ करना, सेचुरेशन भी इंक्रीज़ करना, और ये मेरी फेस की तरह हो जाएगी लाइक जैसी वो उसमें है, फ़ोटो में है मेरे Instagram पे। फिर उसके बाद ह्यू में आना, ह्यू के अंदर आपने थोड़ी छेड़खानी करनी है। जैसा आपको अगर अल्ट्रा ब्लू चाहिए, आप ब्लू लवर हैं तो ब्लू, सियान लवर है तो सियान की तरफ। तो सियान लवर हूँ यार मैं, और यहाँ से इधर, और लुमिनेंस को टू एंड फ्रो करके देख सकते हो, जो आपको बेस्ट लगे आप वो सेलेक्ट कर सकते हो। तो आप यहाँ देख सकते हैं ग्लो कितना प्यारा सही से चमका है, कलर आ गया उस ग्लो के अंदर, ठीक है। तो ये यहीं तक का था। फिर उसके बाद में इसमें विनियाटिंग ज़रूर डालना, बिना विनियाटिंग के आपकी फ़ोटोज़ थोड़ी ख़राब लगेगी, ठीक है। फिर उसके बाद अब आ जाना मेन ये कर्व पे, यहाँ से आपने वाइट्स इंक्रीज़ करने हैं, शेडोज़ थोड़ी डाउन मत करना क्योंकि आपके हैंड के अराउंड पे वो दिखेगा नहीं सही से। और फिर ये ग्लो को तो इंक्रीज़ कर लेना आप, ग्लो अच्छे से हो जाएगा शेडो में। और फिर हाइलाइट्स लाइक ज़्यादा भी ब्लोन आउट मत करना, थोड़ी सी करना। और कॉन्ट्रास्ट इमेज चाहिए तो कॉन्ट्रास्ट ही रखो, मैं थोड़ी कॉन्ट्रास्ट लेस पसंद करता हूँ। और इस थोड़ा सा एक्सपोजर बढ़ाएं अराउंड सेवन तक, और लाइक ब्लैक भी डाउन कर सकता हूँ मैं यहाँ पे फोर तक, ठीक है। तो इतना ही है बस कलर ग्रेडिंग में, और इस इससे ज़्यादा मैंने कलर ग्रेडिंग करी नहीं है, थोड़ी बहुत फिनिश दे रखी है, सेम यही कलर ग्रेडिंग है और कुछ नहीं है। और फिर शार्पन एट द एंड में जो मैं जब फ़ोटो एक्सपोर्ट करता हूँ कि दिखे अच्छे से, तो शार्पनिंग मैं इतने तक लेके जाता हूँ। और यहाँ से मास्किंग कर देता हूँ। मास्किंग करने से आप लाइक सेलेक्टिव जगह पे वो करते हो, डिटेल्स ज़्यादा नहीं जाती इतनी, मतलब नॉइजी सी इमेज हो जाती थी वो नहीं होगी इस पर।
और रेडियस थोड़ा ज़्यादा रखें और डिटेल्स कम कर दें तो इससे थोड़ी मदद मिलती है। सो ये परफेक्ट लग रही है मुझे। अब मैं कर देता हूँ सेव। और अब इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें यार, और कमेंट करें। और इसको इतना मैंने मेहनत से बनाया, सो यार एक लाइक ज़रूर बनता है और सब्सक्राइब कर देना, ट्वेंटी के होने ही वाले हैं। सो थैंक यू गाइज, और मेरे चैनल को लाइक एंड सपोर्ट करें।